Hello students, welcome to my YouTube channel Hari the maths guru. Students, हम AKTU यूनिवर्सिटी के engineering mathematics 2 के Question Paper का सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे थे, जो कि ईयर 2022-23 का Question Paper है, Maths 2 का Question Paper है और सब्जेक्ट कोड है BAS 203। तो इसके हम 4 पार्ट्स डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें कि हम सेक्शन ए, सेक्शन बी का सॉल्यूशन डिस्कस कर चुके हैं और सेक्शन सी के भी कुछ क्वेश्चंस का सॉल्यूशन डिस्कस कर चुके हैं। आज हम सेक्शन सी के लास्ट क्वेश्चन सेवन्थ क्वेश्चन की का सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 का ए पार्ट जो है उसमें हमें क्वेश्चन में बोला गया है expand f z is equal to seven z minus two upon z cube minus z square minus two z in the following region. Region question में गिवन है, फर्स्ट पार्ट में mod z in between 0 and 1, second part mod z in between 1 and 2 and third part mod z greater than 2। तो ये हमें एक्सपेंशन करना है। करते हैं क्वेश्चन। तो स्टूडेंट यहाँ पर ये question Taylor and Laurent series का क्वेश्चन है। तो इसमें आप लोग ध्यान रखिए, टेलर या लॉरेंट सीरीज़ के क्वेश्चन का एक्सपेंशन करने के लिए हम कभी भी टेलर या लॉरेंट सीरीज़ का फार्मूले का यूज़ नहीं करते, जस्ट हम बाइनोमियल सीरीज़ से ही उसका एक्सपेंशन फाइंड आउट कर लेते हैं। बाइनोमियल सीरीज़ के अकॉर्डिंग वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन का सीरीज़ एक्सपेंशन होता है one minus x plus x square minus x cube plus so on, और वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन है तो उसका होता है one plus x plus x square plus x cube, और इसी का यूज़ करके हम एक्सपेंशन करते हैं। ये हम one upon one plus x लिख सकते हैं, इसे इसे one upon one minus x लिख सकते हैं। It means जब हम एक्सपेंशन करेंगे तो वन प्लस जो भी टर्म है वो one upon one plus x की फॉर्म में होना चाहिए, मीन्स अपॉन में वन प्लस एक्स या वन माइनस एक्स की जैसी फॉर्म बनानी होगी। उसके बाद हम ये फार्मूले यूज़ एक्सपेंशन के कर सकते हैं। इन एक्सपेंशन में एक्सपेंशन ये तभी वैलिड होता है जब जिसकी पावर में एक्स की पावर में है तो एक्स का मोड लेस देन 1 होना चाहिए, तभी ये एक्सपेंशन और ये एक्सपेंशन हम इसके लिए ये यूज़ कर सकते हैं, और वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन के लिए ये। ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन, ये भी माइनस ये भी माइनस, तो सारे प्लस में चलेंगे। यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है तो अल्टरनेट प्लस माइनस सीरीज चलेगी। एक्सपेंशन ध्यान रखिएगा तभी लगाना है जब जिसकी पावर में एक्स की पावर में एक्सपेंशन करना है तो mod of x less than 1 होना चाहिए, तभी एक्सपेंशन ये अप्लाई किया जा सकता है। तो एक्सपेंशन के क्वेश्चन में सबसे पहला स्टेप तो यही होता है कि हमारे फंक्शन जो भी है, रेशनल फंक्शन है अगर, जैसे पी बाई क्यू की फॉर्म में है, तो न्यूमरेटर की डिग्री हमेशा डिनोमिनेटर से लेस होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं न्यूमरेटर में जेड की पावर पॉलिनोमियल फंक्शन है, पावर 1 है, डिनोमिनेटर में जेड की हाईएस्ट पावर कितनी है, 3, तो नीचे 3 डिग्री की टर्म है, ऊपर 1 डिग्री की, यानी कि न्यूमरेटर की डिग्री डिनोमिनेटर से लेस। अगर लेस है तो आपको क्या करना होता है, सबसे पहला काम इसके डिनोमिनेटर के फैक्टर करने होते हैं। तो अगर हम फैक्टर करें, यहाँ से जेड कॉमन आ जाएगा, इसको फैक्टराइज करें तो z minus one, z z minus two, z plus one इसके फैक्टर बन जाएंगे। नेक्स्ट फिर हमें क्या करना होता है, इसे पार्शियल फ्रैक्शन करने होते हैं। तो पार्शियल फ्रैक्शन का रूल आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है, ए अपॉन अगर लीनियर फैक्टर है, यहाँ पर ये फैक्टर सारे लीनियर है, लीनियर मतलब वन डिग्री के, कहीं स्क्वायर क्यूब नहीं है, तो ऐसे फैक्टर के लिए a upon first factor partial fraction का रूल कहता है, plus b upon second factor z minus two plus c upon third factor z plus one. उसके बाद अब हमें यहाँ पर ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो। ए बी और सी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए शॉर्ट ट्रिक आप लोगों को मैंने बताई थी प्रीवियस Question Paper में, तो देख सकते हैं उसमें जाकर कि अगर आपको ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो ए के अपॉन में जो वैल्यू है ना, पहले उसको रफली जीरो रख दें और जेड पता कर लें। तो यहाँ से जेड कितना आ रहा है, ज़ीरो। अब इसके पार्शियल फ्रैक्शन करने थे तो इस टोटल में जहाँ जहाँ जेड है उसे जीरो रखना है, तो जो सॉल्व करके आएगा वो ए की वैल्यू आ जाएगी। बस डिनोमिनेटर में वहाँ मत रखना जहाँ ये रखने पर जीरो बने। तो अगर हम ए निकालना चाह रहे हैं तो ए कैसे आएगा भाई, इस फैक्टर को छोड़ दें, बाकी में रखना है, यानी कि seven z minus two upon z minus two into z plus one में हमें जेड को किससे रिप्लेस करना है, जीरो से, तो ए मिल जाएगा। ठीक है, तो अब अगर हम इसमें जेड को जीरो से रिप्लेस करेंगे तो जेड जीरो रिप्लेस करने पर ऊपर कितना आएगा, माइनस टू, नीचे कितना आएगा, जेड जीरो रखने पर जेड माइनस टू है तो यहाँ माइनस टू आ जाएगा, और यहाँ जेड जीरो रखेंगे तो इंटू वन आ जाएगा। सॉल्व करके कितना है, वन, तो ए की वैल्यू वन हो गई। तो ये इसी तरीके से अब आपको बी निकालना है तो इसको रफली जीरो रखेंगे जेड माइनस टू को, तो जेड की वैल्यू कितनी आएगी, टू। तो इस बार जेड इक्वल टू टू रख देंगे इसके जिसके पार्शियल फ्रैक्शन करने थे इसमें पूरे में, बस आप वहाँ नहीं रखना जहाँ जेड टू रखने पर जीरो बनेगा अपॉन में। तो इसलिए जैसे ही हम जेड इक्वल टू टू रखेंगे यहाँ पर कितना आएगा, सेवन टू जा फोर्टीन माइनस टू, तो ये आ जाएगा टेन और twelve, fourteen minus two twelve, और यहाँ पर जेड इक्वल टू टू यहाँ रखेंगे तो टू आएगा। ठीक है, ये टू माइनस टू जीरो हो रहा है इसलिए नहीं रखेंगे यहाँ पर, और टू प्लस वन ही हो जाएगा हमारा थ्री, तो थ्री टू जा सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ये टू आ जाएगा, तो बी की वैल्यू हमारी टू हो गई स्टूडेंट। तो इस तरीके से हमें सी भी इसी तरीके से फाइंड कर लेना, वो माइनस थ्री आ जाएगा। तो इस तरीके से सबसे पहला स्टेप होता है फैक्टर करना डिनोमिनेटर के, दूसरा स्टेप होता है पार्शियल फ्रैक्शन करना, वो हमने कर लिए, और अब तीसरा स्टेप होता है जो गिवन रीज़न है। तो अगर हम फर्स्ट पार्ट की बात करें तो इसमें रीज़न क्या है, mod z in between zero and one. तो उसके लिए हमें क्या करना होता है कि जो हमारे क्वेश्चन में रीज़न हमें गिवन है उस रीजन के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर एक्सपेंशन करना होता है। और एक्सपेंशन के लिए रूल ये कहता है, जैसे हमें एफ जेड क्या मिल गया पार्शियल फ्रैक्शन करने के बाद, one upon z plus two upon z minus two minus three upon z plus one. तो एक्सपेंशन करने के लिए जैसे यहाँ पर ये तो ऑलरेडी जेड की पावर में एक्सपेंशन है वन अपॉन जेड, ठीक है। अब इस वाले पार्ट और इसको एक्सपेंशन करना है, तो इस वाले पार्ट की अगर हम बात करें तो एक्सपेंड करने के लिए अभी हमने बताया ये दो सीरीज़ हम लगा सकते हैं बस, one upon one plus x की सीरीज़ यानी कि वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन की सीरीज़, या one upon one minus x की, that means one minus x की पावर माइनस वन की सीरीज़। इन दो सीरीज़ को हम अप्लाई कर सकते हैं और दोनों के लिए हमें देखा है अपॉन में वन बनना ज़रूरी है।
तो उसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना होगा भाई, यहाँ पर फैक्टर में क्या दिख रहा है, जेड माइनस टू, यानी कि जेड और टू में लिंक देखना है। तो जेड और टू में हमारा लिंक यहाँ पर क्वेश्चन में नहीं दिया है, जेड और वन में दिया है लिंक। तो सबसे पहले तो यहीं से जेड और वन से ही लिंक निकाल लें, ठीक है। तो जेड और वन से लिंक कैसे निकालें भाई? भाई मैंने बताया था आपको जेड माइनस टू अगर अपॉन में फैक्टर है तो दो पॉसिबिलिटी बनती हैं, या तो आपको एक्सपेंशन करना होगा, वन कॉमन वन बनाना है ना अपॉन में, तो दो पॉसिबिलिटी है, या तो जेड कॉमन लेंगे तो वन बन जाएगा, तो one minus two by Z आएगा, या आप अपॉन में माइनस टू कॉमन ले सकते हैं, अगर माइनस टू कॉमन लेंगे तो अपॉन में क्या बनेगा, one minus Z by two आएगा। अब हमें क्या कॉमन लेना चाहिए वो डिसाइड करना होगा, और कॉमन कैसे लेना है ये डिसाइड करना है कैसे कि भाई इस जिसका मोड वन से छोटा हो, क्योंकि एक्सपेंशन तो तभी लगा पाएंगे ना वन अपॉन वन माइनस, तो जेड बाई टू का मोड वन से छोटा है या टू बाई जेड का, ये क्लियर करना होगा। हमारे पास लिंक क्या दिया हुआ है, रीज़न क्या दिया हुआ है, mod Z less than one, तो इसके अकॉर्डिंग अगर मोड जेड वन से छोटा है, ठीक है, मोड जेड वन से छोटा है तो क्लियरली जेड बाई टू भी तो वन से छोटा होगा, क्योंकि मोड जेड से छोटा तो खुद जेड बाई टू हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर हमारा वन से छोटी कंडीशन कौन सी बन रही है, Z by two less than one बन रही है, तो इसलिए हमें जेड बाई टू की पावर में सीरीज़ बनानी पड़ेगी। तो इसलिए माइनस टू कॉमन लेंगे नीचे से, अपॉन में से हमने माइनस टू कॉमन लिया तो ये टू कैंसिल आउट हो गया, one upon one minus Z by two बन गया। बात क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें तो माइनस ये three upon Z plus one, तो इसमें भी दो पॉसिबिलिटी बनेगी, या तो जेड वन प्लस जेड की फॉर्म बनाएंगे अपॉन में, या जेड कॉमन लेकर वन प्लस की फॉर्म बनाएंगे। तो जेड कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बनेगा, one plus one by Z, दो ऑप्शन बनते हैं। अब उन दोनों में से क्या किया जाए, तो उसके लिए हमें रीज़न को देखना पड़ेगा। हमारे रीज़न के अकॉर्डिंग किसका मोड वन से छोटा है, वन बाई जेड का या जेड का, तो भाई मोड जेड का वन से छोटा है, मोड जेड वन से छोटा है, ठीक है। तो mod Z less than one है तो इसका मतलब हमें जेड की पावर में एक्सपेंशन करना होगा, it means one plus Z बनाना होगा, तो अपॉन में वन प्लस जेड ही बनाए रखा, कुछ भी कॉमन नहीं लिया। अब इसको माइनस वन पावर में ले जाएंगे, इसको भी माइनस वन पावर में ले गए, इसको भी माइनस वन पावर में ले गए। फिर हमने एक्सपेंशन का फार्मूला यूज़ कर दिया, यही बाइनोमियल सीरीज़ का। वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन का सीरीज़ क्या होती है, one minus x plus x square alternate plus minus, और दोनों जगह माइनस हो तो सारे प्लस। इसमें कंपेयर करें एक्स की जगह पर क्या है, तो एक्स की जगह पर यहाँ पर जेड बाई टू है, क्योंकि one minus Z by two, तो सीरीज़ दोनों जगह माइनस है तो सब प्लस में चलेगा, तो one plus Z by two plus Z by two का स्क्वायर प्लस जेड बाई टू का क्यूब सोन। इस वाले पार्ट में देखें तो माइनस थ्री कॉमन आ गया, और इसे वन प्लस एक्स की से कंपेयर करें तो एक्स की प्लेस पर जेड ही है डायरेक्ट, और यहाँ पर प्लस है यहाँ माइनस, तो अल्टरनेट प्लस माइनस चलेगा, तो one minus Z plus Z square minus Z cube सोन, ये इसका एक्सपेंशन। इस एक्सपेंशन को हम समीशन नोटेशन में भी लिख सकते हैं। सिग्मा में किसकी पावर एक्सपेंड हो रही है, इंक्रीज हो रही है, जेड बाई टू की, तो सिग्मा N goes to zero to infinity z by two की पावर एन लिख सकते हैं, माइनस थ्री सिग्मा, यहाँ पर अल्टरनेट प्लस माइनस चल रहे हैं तो माइनस वन की पावर एन जेड की पावर एन, क्योंकि माइनस जेड की पावर इंक्रीज हो रही है ना, तो माइनस जेड की पावर एन लिख सकते हैं या माइनस वन की power n into z to the power n, n goes to zero to infinity. इस सीरीज एक्सपेंशन में अगर जेड की पावर अपॉन में बनती तो ये लोरेंट होता, पर ये तो न्यूमरेटर में बन रही है पॉजिटिव पावर, तो इसका मतलब ये series expansion Taylor series expansion, तो ये टेलर सीरीज एक्सपेंशन हुआ, क्योंकि हाँ वन अपॉन जेड वाली भी एक टर्म है तो इसलिए लोरेंट सीरीज हुआ। एक भी टर्म वन अपॉन जेड में दिख गया तो लोरेंट सीरीज एक्सपेंशन हुआ। अब हम सेकंड पार्ट की अगर बात करें तो इसी क्वेश्चन में सेकंड पार्ट में पूछा गया है expansion in region mod z in between two one and two. तो फंक्शन अभी भी वही है एफ जेड इज, और हमने पार्शियल फ्रैक्शन करे थे वही value f z is equal to one upon z plus two upon z minus two minus three upon z plus one. तो जैसे ही ये वन अपॉन जेड तो ऑलरेडी जेड की पावर में एक्सपेंशन है नेगेटिव पावर में, इसको हमें चेक करना है। तो इसके लिए फिर से जेड माइनस टू अपॉन में आ रहा है, तो दो ऑप्शन बनते हैं, या तो यहाँ से वन प्लस की फॉर्म बनानी होती है तो या तो जेड कॉमन लेंगे या माइनस टू कॉमन लेंगे वन बनाने के लिए अपॉन में। तो अगर हमने जेड कॉमन लिया तो ये कॉमन लेने के बाद क्या बनेगा, one minus two by z, और अगर हमने माइनस टू कॉमन लिया तो one minus z by two बनेगा। यानी कि एक्सपेंशन या तो जेड बाई टू की पावर में होगा या टू बाई जेड की पावर में होगा। अब वो कैसे कंफर्म हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पर रीजन में देखना है जेड और टू में क्या लिंक है, mod z less than two है, तो इसमें से आपको रीज़न के अकॉर्डिंग हमेशा जो भी जैसे mod z less than two वाला रीज़न है तो आपको सबसे पहला काम ग्रेटर साइड वन बनाना होता है। तो ये वन बनाने के लिए टू से डिवाइड करेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा कि जेड बाई टू वन से छोटा है मोड, तो जेड बाई टू मोड वन से छोटा है, इसका मतलब एक्सपेंशन जेड बाई टू की पावर में होगा। तो जेड बाई टू बनाने के लिए अपॉन में क्या कॉमन लिया जाए भाई, माइनस टू कॉमन लेंगे तभी तो जेड बाई टू बनेगा, तो माइनस टू कॉमन लिया और ये टू कैंसिल तो माइनस वन हो गया, तो one minus z by two. ऐसे ही यहाँ पर अब जेड प्लस वन है अपॉन में, तो दो ऑप्शन है, या तो जेड कॉमन लेकर बना सकते हैं one plus one by z, या वन ही कॉमन रह सकते हैं तो वन प्लस जेड। तो दो पॉसिबिलिटी होती है एक्सपेंशन, या तो वन अपॉन जेड की पावर में होगा one plus one by z बनने के बाद, या जेड कॉमन लेंगे तो one plus one by z बनेगा, और वन कॉमन लेंगे तो वन प्लस जेड ही बना रहेगा। तो अब दोनों में से क्या लें भाई, जिसकी मोड वन से छोटा हो, तो वन अपॉन जेड का मोड वन से छोटा है या जेड का, तो हमारा रीजन क्या बता रहा है मोड जेड और वन में रिलेशन ये बता रहा है कि वन से ग्रेटर है मोड जेड, और मैंने बताया जब भी रीजन हो आपको ग्रेटर साइड वाले को कॉमन लेना होता है या ग्रेटर साइड वन बनाना होता है। तो ग्रेटर साइड वाला क्या है यहाँ पर मोड जेड, तो जेड कॉमन लेना होगा, इसमें से हमने जेड कॉमन लिया तो ये बना one plus one by z. तो अब इसे माइनस वन पावर में लिख लिया, इसको भी और इसको भी, और फिर वही सीरीज़ वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन, दोनों जगह माइनस है तो प्लस की टर्म चलेगी सारी, तो one plus z by two plus z by two का स्क्वायर प्लस वन, इसको तो छेड़ना ही नहीं है तो ऑलरेडी टर्म एक्सपेंशन है। माइनस थ्री बाई जेड, इसमें भी वही वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन की सीरीज़ बन रही है, एक्स की जगह पर वन बाई जेड और यहाँ प्लस और माइनस है तो अल्टरनेट प्लस माइनस, ठीक है। तो इसका एक्सपेंशन ये हो जाएगा। इस एक्सपेंशन में अगर हम देखें तो एफ पॉन में जेड आ रहा है अभी भी, तो ये लॉरेंट सीरीज एक्सपेंशन। अब अगर हम इसके थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में क्वेश्चन में पूछा क्या गया था, reason mod z greater than two के लिए। तो mod z greater than two है तो फंक्शन अभी भी वही है एफ जेड, तो इसमें ये वाला पार्ट तो ऑलरेडी एक्सपेंडेड फॉर्म में है। अब इसको और इसको हमें डिसाइड करना है, तो हमारे पास अपॉन में क्या दिख रहा है, जेड माइनस टू। तो हमारा जेड और टू में क्या लिंक दिया है क्वेश्चन में, mod z greater than two. तो mod z greater than two, तो मैंने आपको बताया जब भी ऐसा हो जेड और टू में लिंक के चाहिए तो एक्सपेंशन में जो बड़े साइड है, बड़े मुंह की तरफ क्या है मोड जेड, तो आपको जेड ही कॉमन लेना है नीचे, तो जेड कॉमन ले लेंगे तो ये बनेगा one minus two by z, ठीक है। और इसको माइनस वन पावर में ले जाकर एक्सपेंड करें। इस वाले में अगर हम देखें तो जेड और वन का लिंक है, यानी कि या तो जेड बाई वन की पावर में एक्सपेंशन होगा या वन बाई जेड की, यानी कि जेड की पावर में या वन बाई जेड की। पर हमारा रीजन में तो यहाँ पर किससे कंडीशन दी हुई है, mod z greater than two. तो मैंने बताया आपको मोड वाली साइड, बड़े मुंह की साइड आपको पहले वन बनाना होता, तो जैसे ही वन बनाएंगे मोड जेड से डिवाइड हो जाएगा, तो ये टू बाई मोड जेड का मोड लेस देन वन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब टू बाई जेड का मोड वन से छोटा है तो यहाँ पर वन बाई जेड का मोड तो इससे भी छोटा होगा। इट मीन्स एक्सपेंशन किसकी पावर में होगा, वन बाई जेड की। तो अपॉन में आपको वन बाई जेड बनाना पड़ेगा। वो कब बनेगा, जब जेड कॉमन आएगा। तो जेड कॉमन लिया, ये आ गया। इसको भी माइनस वन पावर में लेगा, इसको भी माइनस वन, और binomial series one minus x की पावर एंड माइनस वन से इससे एक्सपेंड कर दिया, सारी टर्म प्लस में आ जाएगी। और ये प्लस और माइनस है यहाँ पर, तो अल्टरनेट प्लस माइनस चलेंगे, ये एक्सपेंशन बन गया। इसमें भी जेड टर्म अपॉन में आ रहा है, इसलिए ये लॉरेंट सीरीज एक्सपेंशन है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम सेवन का बी पार्ट सॉल्व करेंगे। इसमें कहता है using contour integration evaluate the real integral zero to pi a d theta upon a square plus sine square theta a greater than zero. तो सबसे पहला स्टेप हमें जो क्वेश्चन में इंटीग्रल फाइंड करना था हमने उसे आई कंसिडर कर लिया, zero to pi limit a d theta upon a square plus sine square theta. उसके बाद हमें क्या करना होता है भाई कि जो भी हमारे पास एक्सप्रेशन है वो एक्सप्रेशन हमारा साइन और कोस की फॉर्म में होना चाहिए और पावर वन में होना चाहिए। पर यहाँ पावर कितनी आ रही है अपॉन में, टू। तो इसे कॉस टू ए का फार्मूला हम जानते हैं, उससे साइन स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकते हैं, one minus cos two theta upon two. तो ये साइन स्क्वायर थीटा की प्लेस पर वैल्यू रख दी। टू हमने एलसीएम लिया तो ये एलसीएम लेकर हमारी ये वैल्यू आ गई, क्योंकि एलसीएम आएगा वो ऊपर चला जाएगा। उसके बाद फिर हमने देखा कि हम जो कंटूर इंटीग्रल से इसे सॉल्व करना है, तो कंटूर इंटीग्रल का कंसेप्ट ये कहता है कि इंटीग्रल हम तभी सॉल्व कर सकते हैं जब इंटीग्रल की लिमिट जीरो से टू पाई हो, और यहाँ है लिमिट जीरो से पाई, और एंगल में आपके टू थीटा नहीं होना चाहिए, थीटा होना चाहिए, यानी कि वेरिएबल जो इसके रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहे हैं एंगल में बस वही होना चाहिए, उसका मल्टीपल नहीं होना चाहिए। तो इससे सिंगल वेरिएबल होना चाहिए। इससे सिंगल वेरिएबल बनाने के लिए हमने टू थीटा को ही एक नया वेरिएबल क्या कंसिडर कर लिया, फाई कंसिडर कर लिया। तो जैसे ही हमने इसे फाई कंसिडर करा तो अब हमें इंटीग्रल को सारे को फाइव में बदलना है, यानी कि डी थीटा भी फाइव में चाहिए और लिमिट भी फाइव की चाहिए, तो उसके लिए हमें डी थीटा निकालना होगा। तो इसको डिफ्रेंशिएट किया दोनों तरफ, तो two d theta is equal to d phi, तो यहाँ से डी थीटा निकल गया डी फाइव बाई टू। अब लिमिट भी चेंज करेंगे, तो भाई हमारी थीटा की लिमिट क्या थी, लोअर जीरो। अब हमें फाइव की चाहिए, तो फाइव किसके बराबर था, टू थीटा के, तो थीटा जीरो रखा तो फाइव कितना आ गया, जीरो, यानी कि थीटा बराबर जीरो वाली लिमिट फाइव बराबर जीरो होगी। और थीटा इक्वल टू पाई अगर हम रखेंगे तो फाइव बराबर टू थीटा था, तो जैसे ही हम theta is equal to pi वाली अपर लिमिट रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, टू पाई, तो phi equal to two pi, यानी कि हमारी लोअर लिमिट जीरो हो जाएगी अब और अपर लिमिट टू पाई। तो हमने यहाँ पर लिमिट रखी जीरो लोअर और अपर टू पाई, और डी थीटा की वैल्यू यहाँ से हमें मिल गई थी कितनी, डी थीटा की वैल्यू आई थी हमारी डी फाइव बाई टू, तो वो डी थीटा की प्लेस पर रख दी, जिससे कि टू से टू कैंसिल आउट हो गया। डी थीटा की जगह पर डी फाइव बाई टू रखेंगे, टू से टू कैंसिल, तो ए डी फाइव आ गया। Two a square plus one minus cos two theta था, टू थीटा हमें किसे किसको माना था, फाइव को, तो इसकी प्लेस पर फाइव आ गया। तो ये हमारा इंटीग्रल अब बन गया जीरो से टू पाई लिमिट में। अब ये इंटीग्रल कंटूर इंटीग्रल हमने करना सॉल्व करना डिस्कस किया था, जिसमें कि अगर कोई भी इंटीग्रल की लिमिट जीरो से टू पाई हो और वो साइन या कॉस या साइन और कॉस दोनों की फॉर्म में हो, तो सॉल्व करने का प्रोसेस क्या होता है कि हमें उसे कॉम्प्लेक्स इंटीग्रल में बदलना होता है, और जिसके लिए कर्व सी हमेशा क्या लेना होगा, circle, mod z equal to one. तो जेड किसके बराबर होता है, अगर mod z equal to one है तो जेड किसके इक्वल होता है, ई की पावर आई फाइव के, क्योंकि फाइव में इंटीग्रल है तो ई की पावर आई फाइव। अब यहाँ से डेरिवेटिव करके डी जेड निकालेंगे तो डी जेड कितना हो जाएगा, ई की power i phi into I d theta. यहाँ से डी फाइव निकालेंगे तो क्या आएगा भाई, ये डिवाइड में चला जाएगा, d phi is equal to d z upon I d E की पावर आई फाइव, और ई की पावर आई फाइव किसके इक्वल है, जेड के। तो ये वैल्यू हमारी डी फाइव की वैल्यू आ जाएगी d z upon I z. ठीक है, हमें जेड में बदलना है ना कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन को, इसलिए हम सारा काम कर रहे हैं। अब कॉस फाइव की वैल्यू निकालें तो कॉस फाइव की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, वो किसके इक्वल होती है, one by two z plus one by z. और साइन फाइव अगर निकालना होता, अगर मान लो इसमें क्वेश्चन में साइन भी होता, तो साइन फाइव की वैल्यू होती है one upon two z minus two i z minus one upon z. ठीक है, ये वैल्यू होती है। तो हमने ये सारी वैल्यू इसमें यूज़ कर दी। ये हमारा इंटीग्रल था, इसमें हमने डी थीटा की प्लेस पर रिप्लेस कर दिया कितना, d z upon I z. Cos phi की प्लेस पर क्या रिप्लेस कर दिया, one by two z plus one by z. Integral क्योंकि कॉम्प्लेक्स इंटीग्रल है तो कॉम्प्लेक्स इंटीग्रल हमेशा किसी कर्व के अलोंग होता है, तो कर्व सी यहाँ पर हमने लिखना है, लिमिट नहीं लिखनी। सी हमें यहाँ पर क्या रहेगा, सर्कल रहेगा, mod z equal to one. अब इसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट करने से पहले कोची रेजिड्यू थ्योरम का हम यूज़ करेंगे, और उसके लिए सबसे पहले हमें इसे सिंप्लीफाई करना होगा। तो सिंप्लीफाई करने के लिए हमने इसमें ये जेड आई जेड था, जेड के अंदर इंटू कर ली, तो जैसे ही जेड की इंटू करेंगे तो ये four a square plus two into z minus z square minus one आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद हमने इसे स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक फॉर्म में लिखा, पहले टू डिग्री की टर्म, फिर वन डिग्री की टर्म, फिर कांस्टेंट टर्म। और जेड स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर पहले वन बनाना है। कभी कभी जेड स्क्वायर के इंटू में टू थ्री कोई नंबर होगा तो आपको उसे कॉमन ले लेना है, तो हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पर माइनस साइन कॉमन ले लिया अपॉन में। तो ये टोटल जो भी आया, तो पहला स्टेप यही कहता है कि इस इंटीग्रल को जैसे ही जेड में बदल जाए उसे integral f z d z से कंपेयर करना है, तो हमारा एफ जेड फंक्शन मिल जाएगा जो इंटीग्रल के अंदर है। तो इंटीग्रल के अंदर एफ जेड फंक्शन क्या है यहाँ पर, minus two a upon I z square minus four a square plus two into z plus one, ये हमारा एफ जेड आ गया। उसके बाद क्या करना होता है कि हमें कॉन्टूर इंटीग्रल को फाइंड करने के लिए पहले रेजिड्यू निकाल, पोल निकालने होते हैं और फिर पोल पर रेजिड्यू निकालेंगे और फिर रेजिड्यू थ्योरम। तो ये तीन चार स्टेप में क्वेश्चन खत्म होगा। पहले इंटीग्रल को जेड में बदला, फर्स्ट स्टेप। दूसरा स्टेप उसके पोल फाइंड करेंगे, डिनोमीटर को जीरो के इक्वल रखे। तीसरा स्टेप हमें देखना है कौन सा पोल कर्व सर्कल सी के अंदर लाई कर रहा है, उस पर रेजिड्यू निकालेंगे। और चौथा स्टेप रेजिड्यू थ्योरम लगाकर इंटीग्रल की वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अब हम इसके पोल निकालेंगे। पोल कैसे फाइंड आउट होते हैं, डिनोमिनेटर को जीरो के इक्वल। तो डिनोमिनेटर हमारा ये था, इसको जीरो रखा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो श्रीधराचार्य फार्मूला लगाकर हमने z की वैल्यू निकाली। श्रीधराचार्य फार्मूला जानते होंगे, z equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ठीक है, तो a की वैल्यू क्या होगी यहाँ, जेड स्क्वायर का कोएफिशिएंट जो है वो वन हो जाएगा a की वैल्यू, z का कोएफिशिएंट जो है वो b की वैल्यू यानी कि minus into four a square plus two, ये टोटल b की वैल्यू हो गई, और c की वैल्यू हो गई यहाँ पर कॉन्स्टेंट टर्म वन। तो ये सब इस फार्मूले में लगाकर हमने सॉल्व कर लिया। सॉल्व करके हमें z की वैल्यू क्या मिल जाती है, ये दो वैल्यू मिल जाती है, two a square plus one plus two a into under root a square plus one और two a square plus one minus two a into under root a square plus one. एक वैल्यू को हमने अल्फा बोल दिया, दूसरी वैल्यू को बीटा। अब हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि इनमें से कौन सी वैल्यू ऐसी है जो सर्कल के अंदर लाई कर रही है, ठीक है, और कौन सी वैल्यू जो है वो अंदर लाई कर रही है, बस उसी पर फिर हमें रेजिड्यू निकालना होगा। तो अगर हम देखें तो ये वाली टर्म में two a square plus one plus two a plus under root something है। मान लो अगर यहाँ पर आपका ए स्क्वायर प्लस वन की जगह पर सिर्फ ए स्क्वायर ही हम मैं कंसिडर करके चलूँ, तो ए स्क्वायर ही कंसिडर करके चलूँ तो ये हो जाएगा कितना, अंडर रूट सॉल्व हो जाएगा और ये ए आ जाएगा। ये नहीं होता प्लस वन तो ए स्क्वायर का अंडर रूट ए आता और टू ए स्क्वायर ये होता, टू ए स्क्वायर ये होता, फोर ए स्क्वायर वन में प्लस हो जाता। इसका मतलब ये पॉइंट सर्कल से बाहर चला जाता, क्योंकि सर्कल हमारा है mod z equal to one और इसमें वही वैल्यू होंगी जिनका मोड लेस देन वन हो।
और ये वन प्लस समथिंग बन जाएगा उस केस में, एक से ज़्यादा, तो इसका मतलब ये सर्कल के बाहर चला जाएगा। और हमारे इस वाले पोर्शन में अगर हम देखें तो इसे प्लस वन को हटा दें एक अज्यूम कैलकुलेशन करने के लिए, अप्रोक्सीमेशन के लिए, तो ए स्क्वायर का अंडर रूट ए बनेगा और ये ए टू ए स्क्वायर और two a square cancel out और यहाँ वन बन जाएगा, और उसमें से ये कुछ माइनस भी होना है, तो इसका मतलब क्या होगा कि ये वैल्यू वन से लेस आएगी। It means mod beta less than one है, और जिसका मोड लेस देन वन होगा वही सर्कल के अंदर लाई करेगा पोल। तो इन दोनों में से ये वाला पोल हमारा सर्कल के अंदर लाई करेगा। तो यही बात यहाँ समझाई गई है, क्योंकि ए हमारा पॉजिटिव है और इसलिए अल्फ़ा हमारा बाहर लाई करेगा क्योंकि वो वन से ज़्यादा हो रहा है, अभी आपको बस समझाया भी है, ठीक है। और हमारा बीटा कहाँ लाई करेगा, इनसाइड द सर्कल, ठीक है। तो इनसाइड द सर्कल के लिए ये दूसरे तरीके से भी बताया गया, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ रूट किसके इक्वल होता है, सी अपॉन ए के। सी मेरा वन था, ए मेरा वन था उस इक्वेशन में, तो अल्फ़ा इंटू बीटा वन हो जाएगा। और जब हमारा अल्फ़ा ग्रेटर देन वन है, क्योंकि वन प्लस समथिंग बन रहा था, तो बीटा वन अपॉन अल्फ़ा के इक्वल है। तो जब बी अल्फ़ा वन से बड़ा नंबर है तो वन से बड़ा नंबर की को वन से डिवाइड, वन से वन, वन को वन से बड़े नंबर से डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू तो लेस आएगी ना वन से, इसका मतलब मोड बीटा वन से लेस आ जाएगा। तो हम ऐसे भी देख सकते हैं कि हमारा मोड बीटा वन से छोटा है, इसका मतलब ये अंदर लाई करेगा। मैंने आपको अप्रोक्सीमेशन से भी समझा दिया कि ये अंदर क्यों लाई करेगा, ठीक है। तो हमारा ये एक सिंपल पोल है, क्योंकि ए की वैल्यू मिली है ना जेड की, बी बीटा रिपीट तो नहीं कर रही दो बार, z equal to beta z equal to beta नहीं कर रही, तो सिंग सेम एक ही बार आ रही है, तो इसलिए सिंपल पोल है। सिंपल पोल पर रेजिड्यू निकालने का फार्मूला क्या होता है, residue of f z at z equal to beta के लिए फार्मूला है limit z tends to beta z minus beta into f z. तो हमने ये लगा दिया यहाँ पर limit z tends to beta z minus beta into f z की वैल्यू हमने जो कंसिडर किया था वहाँ पर कंपेयर करके ये टोटल एफ जेड आया था, ये लिख दिया। अब इसके ही हमने पोल निकाले थे डिनोमिनेटर को जीरो रखकर, तो जेड इक्वल टू अल्फा इसके, भाई इसको जीरो रख के जेड की वैल्यू निकाली थी, एक तो अल्फा ही थी और एक बीटा। जब अल्फा और बीटा इसके रूट हैं तो आप लोगों ने एट्थ क्लास में पढ़ा है कि अल्फा और बीटा का किसी इक्वेशन के रूट हैं या उसे सॉल्व करके मिलते हैं या सेटिस्फाई करते हैं, तो z minus alpha z minus beta उसके फैक्टर हो जाते हैं। तो इसके फैक्टर क्या बनेंगे, जब z equal to alpha beta इसके रूट हैं तो फैक्टर हो जाएंगे z minus alpha z minus beta. तो इसकी जगह पर हम z माइनस अल्फा लिख सकते हैं, है ना, और इस z माइनस बीटा लिख सकते हैं इसके फैक्टर। अब यहाँ पे z माइनस बीटा से हमारा z माइनस बीटा कैंसिल, बाकी वैल्यू क्या बचती है, two a upon minus i into z minus alpha.
अब हम इसमें लिमिट लगा देते हैं जेड टेंस टू बीटा, तो यहाँ आ जाएगा beta minus alpha two a upon minus i into beta minus alpha. But हमारा अल्फा किसके इक्वल हमने पहले पीछे सॉल्व किया था, वो था two a square plus one plus two a into root a square plus one. Beta हमारा ये था, तो जब हम बीटा माइनस अल्फा करेंगे, इसमें से इसे माइनस करेंगे तो ये टोटल तो कैंसिल आउट हो जाएगा और ये minus four a into root a square plus one आ जाएगा। तो ये वैल्यू हमने बीटा माइनस अल्फा की यहाँ पुट कर दी। सिंप्लीफाई करके हमारा रेजिड्यू ये बना one upon two i root a square plus one. अब कॉची रेजिड्यू थ्योरम क्या कहती है वो लगा देंगे। कॉची रेजिड्यू थ्योरम कहती है कि जो भी इंटीग्रल आई है कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन एफ जेड, उसकी वैल्यू होती है two pi i into residue inside the pole, residue at pole inside C. तो हमारे सर्कल के अंदर या कर्व के अंदर कौन सा पोल लाई कर रहा था उस पर रेजिड्यू निकाल कर उनको ऐड करना होता है और फिर मल्टीप्लाई टू पाई आई से कर देते हैं। तो यहाँ पर एक ही पोल हमारा लाई कर रहा था, कौन सा, बीटा, उसी पर हमने रेजिड्यू निकाला है। तो फार्मूला क्या कहता है, रेजिड्यू जो इनसाइड लाई कर रहा है उन पोल पर residue multiply by two pi i. तो इन टू करेंगे, ये सॉल्व करके हमारी ये वैल्यू बन गई, सिंप्लीफाई करके इंटीग्रल की वैल्यू आ गई, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो इस वीडियो इस तरीके से आपका ये जो Question Paper है 2022-23 का, इसका यूनिवर्सिटी सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। इसके किसी ने अगर इससे पहले वाले पार्ट्स नहीं देखे हैं तो उसका वीडियो लेक्चर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स में शेयर कीजिए, क्योंकि एजुकेशन एक ऐसा डोनेशन है जो सबसे बड़ा डोनेशन है। तो आप किसी को ज्ञान दे रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है, तो आप इसको शेयर कर सकते हैं जिससे कि अदर स्टूडेंट्स का भी बेनिफिट हो।